नालगर विधानसवक शेतर में बारिश का कहर अभी भी जारी है नालगर की मलेहरी पंचायत के गाउं पपलोहा की कालाकुन नदी पर बनी पुलिया का एक हिस्सा बरसात में बह गया मिली जानकारी के अनुसार बीरवार को नालगर की उपरिक शेतर में हुई तेज बारिश के कारण कालाकुन नदी में तेज बहाग आने से पुलिया का एक हिस्सा पुरी तरह से खशतिग्रस्त हो गया गाउं वालों का कहना है कि ये पुलिया का निर्मान साल 2004 में जिला परशित कमेटी द्वारा किया गया था जिस पर से दरजनों पंचायतों के लोगों का आना जाना है पुलिया डह जाने से सबी के आने जाने का रास्ता पुरी तरह से बन हो गया है जिसके चलते आज सकूली बच्चे भी स्कूल को नहीं जा सके गाउं वालों ने परशासन और सरकार से मांग की है कि जल से जल इस पुलिया का निर्मान करवाया जाए जाना के बहुत इक्तोर ही है आटे करण बार के बार और बार के बार के बार के अड़े रहते हैं और वीडियो नाडगर से इसका इसका आटे करण बूगों को इसकी दीव कुना को सब मेरा नाव अवतासन और मैं नाडगर से जगनी पोड़े दखाला से बिली से में बहुत हैं तो एक्शली सरह हमारी पाड़ी पंचाते हैं जैसे उपर इनाडगर जगनी पोड़े दखाला मलेनी कुनों गर्याच बोंस इन लोग का एक्शली जातर यहां से जैसे कोई ड सब्सक्राइब जाए और इसको ज़ल्द से जल्द मुथे कि दा जिससे हमारे लोगों किस मस्या अपनी पंचातों किसमस्या जांगे जांगे जान जाने पूंच ले सान बहुत भीगतार है साथे बच्चे हड़ी साथा जो पूरा मीन ओ तूट गया आवके बच्चेकार ब तूट भीगतार जाने जाने की बहुत लिक्त अब हमारे एक ही रस्ता है। कि से और तारी वाल metropolitan पर जो इन रस्ते पर जिसे लआवा हमारे यही रश्ते पर तेगे आपि और अर्ट आहिसान कि भूल में तक जलदी याद बनाया जाए हमारे और उन सागत अ क 충ुल में पर चु आपडूकल कुल में एको तर्ण नो कि एन गाओं पुलील आने जाने जाने हैं आका पुली जाने जाने में इस लिए सक उनडलू को जाती है कितने पन्चेत के जोड़ते हैं जाता है इस पूरी की अड़ी कि रिपेर जाए iki एची काल है, साड़ा तो से शेती शेती बारना चाहेगा हीवाचल एक्सप्रेस के लिए नालगर से सुरेंदर सिंग सोनी की रिपोर्ट